नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ भीगे हुए चने खाने के फ़ायदों के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। क्या आप जानते हैं कि भीगे हुए चने बादाम से भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं? भिगोए हुए चने में प्रोटीन, फाइबर, मिनरल और विटामिन खूब होते हैं, जो कई बीमारियों से बचाव के साथ-साथ हेल्दी रखने में भी हेल्पफुल होते हैं। वैसे तो हर व्यक्ति के लिए चने खाने के अपने ही फ़ायदे होते हैं, लेकिन खासकर पुरुषों को ये ज़रूर खाने चाहिए, क्योंकि पुरुषों के लिए यह बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। अब फ्रेंड्स जानते हैं कि भीगे हुए चने खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। अब बात करते हैं फ्रेंड्स पहले फ़ायदे की। पहला फ़ायदा है खून की कमी। अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो आपको रोज़ाना भीगे हुए चने ज़रूर खाने चाहिए, क्योंकि भीगे हुए चने खाने से खून बढ़ता है। इसलिए आप कोशिश करें कि आपको डेली भीगे हुए चने खाने हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स दूसरा फ़ायदा है शुगर कंट्रोल में। भीगे हुए चने रेगुलर खाने से मेटाबॉलिज्म तेज होता है, शुगर कंट्रोल होती है और डायबिटीज़ से बचाव करता है। अगर आपको डायबिटीज़ की समस्या है या आपके किसी दोस्त को या परिवार में किसी को डायबिटीज़ की समस्या है तो उन लोगों को शुगर कंट्रोल करने के लिए, डायबिटीज़ की समस्या को कंट्रोल करने के लिए उनको रोज़ाना भीगे हुए चने ज़रूर खाने चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स अगला फ़ायदा है हेल्दी हार्ट के लिए। चना कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा सहायता करता है। अगर आप डेली भीगे हुए चने खाएंगे तो इससे आपको हार्ट अटैक का खतरा बिल्कुल नहीं रहेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स अगला फ़ायदा है सर्दी जुकाम में। चने बॉडी में इम्यूनिटी बढ़ाता है, सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों से बचाव करता है। इसलिए जिस किसी को भी सर्दी जुकाम की समस्या है तो उसको डेली भीगे हुए चने ज़रूर खाने चाहिए, क्योंकि यह सर्दी जुकाम से बचाने में आपकी काफ़ी ज़्यादा सहायता करता है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगला फ़ायदा है वज़न बढ़ाने में। और जिस किसी का वज़न नहीं बढ़ता है तो उसको डेली भीगे हुए चने ज़रूर खाने चाहिए। इसका रेगुलर इस्तेमाल करने से वज़न बढ़ने लगेगा और आपके मसल स्ट्रॉन्ग होंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स अगला फ़ायदा है हेल्दी स्किन के लिए। अगर आप अपनी स्किन पर ग्लो लाना चाहती है तो आपको रोज़ाना चने ज़रूर खाने चाहिए। चने में आप नमक बिल्कुल ना डालें, बिना नमक डाले ही इसको चबा चबा कर खाएं, इससे आपकी स्किन ग्लो करेगी। साथ ही खुजली, रेशे जैसी स्किन प्रॉब्लम होती है उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो कि है बार बार पेशाब आना। जिस किसी को भी बार बार पेशाब आता है तो उसके लिए भीगे हुए चने बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे। भीगे चने के साथ गुड़ खाने से बार बार यूरिन जाने की प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। और अगर आपको पाइल्स की प्रॉब्लम है तो उससे भी आपको राहत मिलेगी। अगला फ़ायदा है स्पर्म काउंट। सुबह एक चम्मच शक्कर के साथ मुट्ठी भर भीगे हुए चने खाने से स्पर्म काउंट होता है। अगर जिस किसी को भी ऐसी कोई समस्या है तो उसको डेली भीगे चने ज़रूर खाएं, इससे उनका स्पर्म बढ़ेगा। अगला फ़ायदा है कब्ज़ के लिए। भीगे हुए चने खाने से ढेर सारे फाइबर्स होते हैं, ये पेट को साफ़ करते हैं और डाइजेशन बेहतर करते हैं। कब्ज़ जैसी समस्या से आपको बहुत ही जल्दी राहत मिल जाएगी। अगर आप कब्ज़ की समस्या से राहत पाना चाहते हैं तो आपको भीगे हुए चने का इस्तेमाल करना है, आपको डेली भीगे हुए चने खाने हैं। अब बात करते हैं फ्रेंड्स आखिरी फ़ायदे की, जो कि है ताकत बढ़ाने में। भीगे चने ताकत और एनर्जी का बहुत बड़ा स्रोत होता है। यह कमज़ोरी को दूर करता है। अगर आप डेली इसका इस्तेमाल करते हैं, अगर आप डेली इसको सवेरे के टाइम खाते हैं तो इससे आपकी कमज़ोरी दूर होएगी और आपको ताकत मिलेगी। सो फ्रेंड्स, यही थे भीगे हुए चने खाने के फ़ायदे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends.